आज हम लोग vada pav बनाएँगे, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही easy बन जाता है और खाने में भी एकदम बहुत लाजवाब लगता है ये खाने में। चलिए, इसका रेसिपी भी इतना आसान है कि घर में जब चाहिए झटपट बन के तैयार हो जाता है। जब भी भूख लगे vada pav खाइए। मैंने आलू को वॉश करके अच्छे से एक सीटी लगा लिया है। आलू को मैंने उबाल लिया है। अब हरी ग्रीन चटनी बनाएँगे, उसके लिए मैंने एक आम, धनिया का पत्ता, ग्रीन चिली को मैंने लिया है। ग्रीन चिली आठ दस, जितना तीखा आप खाती हैं। अब हम लोग बेसन लिए हैं, एक छोटा बॉल से मैंने बेसन लिया है, यानी कि 100 ग्राम या 150 ग्राम होंगे बेसन। उसको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके अच्छे से इसको फेंटेंगे। ज़्यादा मेहनत नहीं लगता है, बस इस तरह से फेंट लेंगे इसमें। अब इसमें हम लोग थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर, थोड़ा सा नमक, नमक आधा टीस्पून मैंने दिया है, थोड़ा सा तेल, सरसों का तेल मैंने यूज़ किया। आपको जो तेल यूज़ खाती हूँ वो यूज़ कीजिए और अच्छे से इसको मिला लीजिए। टर्मरिक पाउडर मैंने कलर लाने के लिए दिया है। अब एक कढ़ाई में तेल को गरम करेंगे। मैंने पहले से एक प्याज, बड़े साइज़ के प्याज थे इसीलिए एक, छोटे हों तो आप दो काटिए। और मैंने अदरक, आधा इंच अदरक को कूट लिया है। अब इधर लहसुन को हम लोग थोड़ा सा इस तरह से आग में सेक लेंगे। इससे क्या होता है कि अच्छे से रोस्ट हो जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है इसका स्वाद और इसका छिलका भी फट से उतर जाता है। अब तेल मेरा भी इधर गर्म भी हो चुका है, इसमें प्याज मैंने डाला, प्याज को अच्छे से भून लेंगे। फिर इसमें ग्रीन चिली में, ग्रीन चिली मैंने पाँच छः ग्रीन चिली इसमें डाला है। आप जितना तीखा खाना चाहती हैं उस हिसाब से ग्रीन चिली डालिए। और आलू को इसमें डाल करके अच्छे से भूनेंगे। बस ज़्यादा प्याज को नहीं भूनना है। अदरक भी मैंने डाला इसमें, अदरक एक इंच से कम था, आधा इंची से थोड़ा ज़्यादा, उसको मैंने कूट लिया था। अब इस तरह से आलू भी भुनाएगा आपका और प्याज भी भुना जाएगा अच्छा से। फिर थोड़ा देर आलू भूनने के बाद आप इस तरह से इसको काटते जाइए, भूनते जाइए और बहुत ही टेस्टी इसका जो है आपका आलू बन का, आलू का जो है बन के तैयार हो जाएगा। इस तरह से। बस इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। और मैंने धनिया पत्ता भी काट के रखा था, उसे मैंने डाल दिया। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। मैंने ऑफ़ कर दिया है चूल्हा को। अब इस तरह से अच्छे से मिला दीजिए और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए।
अब हम लोग तेल गरम कर लिए हैं कढ़ाई में और जो बेसन घोल के रखा था उसको हाथ की मदद से इस तरह से बूंदी को बना लीजिए। अब बूंदी को थोड़ा अच्छा से इसको तलेंगे ताकि थोड़ा क्रिस्पी हो जाए बूंदी बूंदी। इस तरह से हाथ से कर कर के थोड़ा सा उसका जो चटनी बनता है ना बड़ा पाव का सूखा वाला चटनी, वो बहुत ही अच्छा लगता है बड़ा पाव में। इस तरह से मैंने बेसन में थोड़ा सा हींग भी डाला था, हाफ टीस्पून से थोड़ा कम। देखिए ये रेडी हो गया है मेरा। देखिए चोखा भी ठंडा हो गया। अब इस तरह से थोड़ा थोड़ा ले करके इस तरह से गोल कर लेंगे ताकि इसका बड़ा हम बना सकें। इस तरह से मैंने जो घोल के रखा था बेसन को, अब उसमें इस तरह से लगा करके और छान लेंगे। देखिए अच्छे से मैंने छान लिया इसको। क्रिस्पी भी, बहुत क्रिस्पी भी बन हो जाता है ये। अब मेरा बड़ा भी तैयार हो गया। देखिए कितना झटपट तैयार हो गया ना। अब मिर्ची को भी मैंने थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा इसमें भी बेसन का घोल लगा लेंगे। आप ऐसे भी फ्राई कर सकती हैं थोड़ा सा, लेकिन मिर्ची में ना थोड़ा सा चीरा लगा करके, मतलब थोड़ा सा उसको काट लें मिर्ची को, नहीं तो मिर्ची उड़ के पड़ भी सकता है आपको। देखिए अब इसका हम लोग चटनी तैयार करेंगे, सूखी चटनी। इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, रेड चिली पाउडर डालेंगे, लहसुन को जो मैंने रोस्ट करके रखा था उसे छील के मैंने डाल दिया और इसे चला लेंगे। थोड़ा सा इसमें मैंने नारियल का बुरादा भी डाला था और मेरा रेडी हो गया। अब ग्रीन चटनी बनाएंगे। इसमें मैंने आम को भी छील करके काट लिया छोटे छोटे टुकड़े में, और धनिया पत्ता और हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक, सरसों का तेल और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। देखिए ग्रीन चटनी भी तैयार हो गया। अब पाव को बीच से हम लोग काट लेंगे, पूरा नहीं काटेंगे, थोड़ा सा भाग रहने देंगे। अब इसमें पहले हम लोग ग्रीन चटनी लगाएंगे इस तरह से। देखिए कितना easy है ना, बहुत easy झटपट बनता है ये। अब इसमें हम लोग बड़ा रखेंगे और सूखा चटनी भी डाल देंगे इसमें। सूखा चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। और एक मिर्च रखेंगे और देखिए बड़ा पाव बनके तैयार भी हो गया। और इसको पेपर में सर्व कीजिए, बर्तन धोने का भी झंझट नहीं और बड़ा पाव का तो मज़ा पेपर पे ही है। आप भी बनाइए, खाइए, आपको कैसा लगता है हमें ज़रूर बताइए।